हेले नमस्कार दोस्तों कैसे आप साब आप सब्सक्राइब करता हूं अपने चैलेंज दीबने अप्टेक में राज हम बात करने वाले हैं है LG C9 55-inch Ultra HD 4K OLED Smart TV के बारे में यह TV AI supported है और जो है काफी अच्छे features के साथ आता है तो इस video में जो है इसी specifications इस TV के specifications और features price क्या है उसके बारे में बताऊंगा तो चलिए यह video में आगे बढ़ते हैं और यसी LG C9 के बारे में हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपको यह LG ThinQ में आपको AI का support तो मिलता ही है जिसकी मदद से आप Google Assistant को भी enjoy कर सकते हैं जो कि आपके viewing experience को बहुत ही बढ़िया बना देता है यहाँ पर आप Google Assistant की मदद से आप fully अपने TV को control कर सकते हैं दूर बैठे अपने remote से यहाँ पर Apple AirPlay 2 मिलता है इस TV में जिसकी मदद से अगर आपके पास Apple के कोई भी devices है iPhone हो, कुछ भी हो, Macbook हो तो यहाँ से आप जो है easily share कर सकते हैं content को link करके इस TV के साथ picture of videos, music सभी को जो है easily share कर सकते हैं इस TV पर तो यहाँ पर आपको मिलता है home dashboard इस TV में तो home dashboard की मदद से आप क्या कर सकते हैं कि अगर आपके पास कोई भी other devices हैं तो आप जो है इस TV से easily access कर सकते हैं और control कर सकते हैं अपने सभी devices को जो की आपने लगा रखे होंगे अपने जो कमरे में या फिर अपने घर में तो यहाँ पर आपको मिल जाता है AI picture का option तो AI picture क्या करता है यहाँ पर आपकी जो weaving experience है जो भी sharpness है colors है वीडियोस के बहुत ही बढ़िया कर देता है और जो है आपको बहुत ही अच्छे colors दिखाता है artificial intelligence की मदद से आपको AI sound भी मिलता है जिसके मदद से आप जो है optimize कर सकते हैं अपने sound quality को यह automatic जो है optimize कर देता है sound quality को और जो है यहाँ पर आपको contents जो आप देखते हैं वो भी काफी बढ़िया जो है audio के साथ आ जाते हैं तो यहाँ पर AI sound मिल जाता है बहुत ही अच्छी speaker quality दे देता है यह TV AI brightness भी मिलता है तो AI brightness में जो है यह enhance कर देता है brightness को जो भी image हो या फिर colors है videos के sharpness है pictures की सबी जो है आपको बहुत ही अच्छी तरीके से देखने को मिलते हैं इस TV में आपको मिलता है OLED Black का option जिसकी मदद से जो ह जैसे कि आपको कोई dark color है या black हो जैसे तो वो जो है बहुत ही अच्छी से enhance हो जाता है और जो है जो color है वो ही दिखता है अगर black है तो full black दिखता है अगर blue है तो वो blue ही दिखता है और जो है बहुत ही vibrant कर देता है other colors को जैसे red हो औरेंज हो गया जो bright colors होते हैं वो भी बहु 10 pro का support मिलना तो बहुत ही बड़ी बात है क्योंकि इसमें आपको जो है content जो होंगे HDR 10 में आप बहुत ही बढ़ियां से enjoy कर सकेंगे बहुत ही clearly और बहुत sharp pictures दिखने वाली हैं बहुत ही vibrant pictures दिखेंगी immersive weaving experience होने वाला है यहाँ पे unlimited entertainment मिलता है क्योंकि आपको इस LG TV मिलता है web OS जो की आता है LG की तरफ से यानि आप इसमें नेट्फ्लिक्स YouTube और बहुत से चीजों को यहाँ पर stream कर सकते हैं और enjoy कर सकते हैं अपने इस TV में आपको मिल जाता है magic remote मैजिक रिमोट में आपको मिलता है Bluetooth तो आप जो है अगर आप अपने कमरे के किसी भी section में आप इस टीवी के कमरे में है तो आप जो है Bluetooth से इसे डिरेक्ली कंट्रोल कर सकते हैं आपको टीवी के सामने बैट के कंट्रोल करने की ज़रूर नहीं पड़ेगी तो generally general specifications की बात कर लूँ तो यहाँ पर screen टैप जो है OLED है और इसकी resolution जो है Ultra HD है यानि 4K है और इसमें HDMI ports आपको 4 मिलते है USB के ports 3 मिल जाते हैं और यह built-in Wi-Fi है यह TV इसमें आपको जो है Ethernet का भी connection आपको यहाँ पर support देखने को मिलता है Wi-Fi तो मिली जाता है पैनल टाइप इसका OLED है और refresh rate 120 Hz का मिल जाता है 3 GB की RAM मिलती है आपको जो है 8 GB का storage memory मिलता है Netflix YouTube और hotshot जैसे सभी applications इसमें supported हैं screen mirroring भी देखने को मिलती है और operating system जो है आपको Google की तरफ से कोई भी Android देखने को नहीं मिलता है पर web OS मिल जाता है number of speakers जो है दो मिलते हैं जो की front firing है आपको नीचे की तरफ speakers मिल जाएंगे जो की front आपको front facing यहाँ पे speakers मिल जाते हैं Dolby Atmos का sound technology इसमें supported है और OLED surround है तो काफी अच्छी 40 watts तक इसकी speaker output आ जाती है इसमें आपको sound modes मिल जाते हैं जैसे की standard हो, cinema हो, clear voice, cricket mode हो, music mode हो, game mode हो, सभी जो है यहाँ पे आपको मिल जाते हैं MP3 जो supported है, I mean audio जो supported है, formats की बात करनों तो MP3, WMA आपको यहाँ पे supported मिल जाएंगे batteries भी मिल जाती है इसके साथ और जो है, जैसे generally आपको क्या-क्या मिलता है, जैसे manual card तो मिली जाता है, warranty card मिलता है remote मिल जाता है, batteries मिलती है, और जो है, यहाँ पे आपको कोई stand वगेरा देखने को तो नहीं मिलता है इसके साथ तो यहाँ पे यह TV है, LG की तरफ से, जो की काफी बढ़िया है दिखने में, और जो है, इसका weaving experience भी कमाल का होने वाला है और यहाँ पे आपको जो है, बहुत ही, बहुत ही बढ़िया specifications मिलती है, मैं काऊंगा क्योंकि यहाँ पे, LG बहुत ही thin TV है, और बहुत ही पतला है, इसे आप देखेंगे तो आप जो है, यहाँ पे, अगर आप किसी भी बड़े कमरे में रहते हैं, वहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से fit हो जाएगा तो इस वीडियो में, जो है, मैंने LG TV के बारे में आपको सभी चीज़े बता दी, पर प्राइस नहीं बताए तो प्राइस इसका 1,48,999 रुपेस है, यानि कि आपको यह पढ़ जाता है, करीब करीब 1,49,000 रुपीस में तो नीचे में लिंक दे दूँगा, डिस्क्रिप्शन में वहां से आप जो है, इसे चेक भी कर सकते हैं, अगर आपको यह TV पसंद आता है, तो आप जो इसके बारे में, जो भी सोच सकते हैं, खरीदने का अगर आपको यह TV पसंद आती है, तो क्योंकि LG बहुत से लोग मु अगले वीड़ी में, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो सब्सक्राइब कर लिजे, शेर कर दीजे, लाइक कर दीजे हमारे वीडियो को, जली मिलते हैं आप से अगले वीड़ी में, तब तक के लिए, जय हिंद बंदे मातरम